कहा जाता है कि ग्लोबलाइजेशन के ज़माने में कोई भी देश किसी देश का परमानेंट दोस्त या दुश्मन नहीं होता है, बल्कि हर देश अपने मतलब के बारे में सोचता है और इसी का जीता जाता एग्जाम्पल हमें अमेरिका देखने को मिल रहा है। जी हाँ, Russia Ukraine युद्ध से कैसे अमेरिका अरबों रुपए कमा रहा है, ये आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करने वाले हैं। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Mayur Mogre, चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, शुरू करने से पहले आईएएस का कंप्लीट पैकेज प्रीलिम्स मेंस आपको देखने को मिलेगा MM Academy App पर। आपको जीएस पेपर वन के
Art and culture, ancient history, medieval history, modern history, history of independence, geography, Indian society,
complete GS one, complete GS two
Polity, governance, society, international relations, GS3, Indian economy, uh, environment, internal security, disaster management, science and technology, agriculture, GS4, ethics.
और उसी के साथ साथ बोनस कोर्सेज जो है India year book, answer writing course, personal guidance, mock test सभी आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैसे आपको डाउनलोड करना है। जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको साइन अप करना होगा। आप डेमो लेक्चर जो है हर सेक्शन में जाकर पहले दो लेक्चर जो है एज अ डेमो लेक्चर आप देख सकते हो। Then उसके बाद आप प्रोफाइल में जाओगे तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल जो है वो ऑप्शन नजर आएगा, उसमें आपको वेरियस प्लान्स दिखाई देंगे, तीन महीने के, छह महीने के और दो साल के कोर्स पर डिस्काउंट है। आपको प्लान परचेस करना है और कोर्सेज को एंजॉय करना है, तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। अब देखिए, Russia जब से Ukraine पर हमला किया है तब से ही यूएसए काफी ज्यादा वोकल रहा है Russia के अगेंस्ट में। इनफैक्ट जो Russia है उस पर सैंक्शंस भी यूएसए के द्वारा लगाए गए हैं, जिससे कि Russia किसी के साथ भी ट्रेड ना कर सके। यूएसए यही नहीं रुका, उसने यूरोपियन कंट्रीज पर भी दबाव बनाया कि आप भी हमारे ही तरह सैंक्शंस Russia पर लगाइए। अब देखिए, सैंक्शंस कुछ इस तरीके से लगाए गए हैं कि अगर कोई यूरोपियन कंट्री चाहती भी है कि वो Russia से oil परचेस करे, लेकिन स्टिल वो नहीं कर पाएगी, क्योंकि अगर उसने oil परचेस किया, इंपोर्ट किया, तो यूएसए कॉमकासा के तहत उस पर भी सैंक्शंस लगा देगा। और इसी वजह से जो बाकी देश है वो डर रहे हैं कि Russia से अगर हम oil परचेस करते हैं या फिर ट्रेड करते हैं तो कहीं यूएसए हम पर भी सैंक्शंस ना लगा दे। सवाल ये आता है कि यूएसए ऐसा क्यों कर रहा है? क्योंकि उसे Russia को इकोनॉमिकली डिग्रेड करना है और इसमें कुछ हद तक वो सफल भी हुआ है, क्योंकि Russia में इन्फ्लेशन बोलिए या फिर रूबल की जो वैल्यू है वो डिग्रेड होना बोलिए, तो कुछ हद तक सेटिस्फाई हुआ है। लेकिन उसी बीच एक और चीज़ निकल कर आती है कि यूएसए ने अपना जो oil इंपोर्ट है Russia से उसे बढ़ा दिया है, उसे इंक्रीज कर दिया है। जी हाँ, वही यूएसए जिसने Russia पर सैंक्शंस लगाए, ये बोलते हुए कि हम Russia के साथ बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करेंगे और जो भी Russia के साथ ट्रेड करेगा उस पर भी प्रतिबंध लगेंगे, वो यहाँ पर Russia के जो oil इंपोर्ट्स है उसकी तादाद बढ़ा देता है। तो यहाँ पर आप ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट देख सकते हो कि इन अ कॉन्ट्रास्टिंग मूव, जहाँ एक तरफ जो यूएसए है अपने European अलाइज को Russia से oil परचेस करने से मना कर रहा है Ukraine crisis की वजह से, वहीं दूसरी तरफ यूएसए ने अपना crude oil supply Russia से 43% बढ़ा दिया है। अब देखिए, ये कोई इतना शॉकिंग मूव नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर यूएसए जो है उसने अपनी डेडलाइन सेट की है कि जो oil है, कोल इंपोर्ट है Russia से, उसे वो 22 अप्रैल तक खत्म कर देगा। मतलब 22 अप्रैल के बाद जो यूएसए है वो Russia से ना ही oil ना ही कोल इंपोर्ट करने वाला है। मगर जो शॉकिंग चीज है वो ये है कि यूएसए का जो लिक्विफाइड नेचुरल गैस एक्सपोर्ट है वो 16% बढ़ गया है अगर हम लास्ट मंथ की बात करते हैं, और ये रिकॉर्ड हाई है। अब आप बोलोगे कि इसमें शॉकिंग क्या है? देखिए, जो यूरोपियन देश है वो ज़्यादातर डिपेंडेंट थे Russia पर oil और गैस के लिए, मगर जब से यूरोपियन देशों ने सैंक्शंस लगाए हैं Russia पर, तो अब उन्हें अल्टरनेटिव मार्केट के तहत यूएसए की तरफ बढ़ना पड़ रहा है। तो यूएसए का जो एलएनजी है वो काफ़ी हाई डिमांड में है, क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज अपना गैस इंपोर्ट कट कर रहे हैं Russia से। मतलब बेसिकली अगर आप देखोगे जो सैंक्शंस Russia पर लगाए गए हैं उससे सबसे ज़्यादा फायदा यूएसए को हो रहा है, क्योंकि जो मार्केट है यूएसए का वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया। इनफैक्ट जो क्वी हैंग है उसके द्वारा तो ये भी कहा गया है कि जो यूएसए है वो रशियन एनर्जी को सस्ते दामों पर खरीद कर यूरोपियन मार्केट में महँगे दामों पर बेच रहा है, ताकि उसका खुद का जो स्वार्थ है वो पूरा हो सके। अब देखिए, एक और जो हिपोक्रेसी यहाँ पर यूएसए की देखने को मिलती है कि यूएसए ने जो यहाँ पर रशियन फर्टिलाइजर एक्सपोर्ट है जिस पर सैंक्शंस लगाए थे उसे अब यहाँ पर सैंक्शन से बाहर कर दिया है, ये कहकर कि ये एसेंशियल कमोडिटीज में आता है। क्योंकि देखिए, फर्टिलाइजर्स अगर आप देखोगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एग्रीकल्चरल मार्केट में, और एग्रीकल्चरल मार्केट में अगर कोई डिसरप्शन होता है तो फूड सिक्योरिटी पर खतरा आ जाता है, जिससे कि लोग भूखे मर सकते हैं। और उसी वजह से यहाँ पर यूएसए ने जो फर्टिलाइजर्स है उसको सैंक्शन से बाहर रख दिया है ताकि खुद का इंटरेस्ट सेटिस्फाई हो सके। अगर आपको याद होगा कुछ ही समय पहले जब इंडिया Russia से इंपोर्ट कर रहा था फर्टिलाइजर्स, उस समय पर काफ़ी स्ट्रांग मैसेज यहाँ पर यूएसए के द्वारा दिया गया था इंडिया को कि उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज है ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं अगर उन्होंने सैंक्शंस को बाईपास करने की कोशिश की। मगर अब यूएसए ने खुद इस चीज़ को आउट ऑफ सैंक्शन रख दिया है जिससे कि खुद का इंटरेस्ट सेटिस्फाई हो सके। तो इससे हम ये बता सकते हैं कि जिसमें यूएसए का खुद का इंटरेस्ट है, खुद का स्वार्थ है, उसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है और जो सैंक्शंस है उनको भी हटा सकता है। यूरोप अगर आप देखोगे तो ये टॉप इंपोर्टर रहा है यूएसए एलएनजी का फोर कंसेक्यूटिव मंथ्स में, जहां पर 65% यूएसए एक्सपोर्ट जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। तो मतलब यहाँ पर यूएसए जो है उसको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है, वो काफ़ी ज़्यादा पैसा कमा रहा है यूएसए और यूक्रेन युद्ध से। मतलब इन शॉर्ट हम ये बोल सकते हैं कि यूएसए और यूक्रेन में जो नुकसान है वो तो काफ़ी देशों का हो रहा है, लेकिन फ़ायदा यहाँ पर यूएसए का हो रहा है। और इसीलिए जो इंडिया का थ्रू आउट स्टांस रहा है वो काफ़ी सोवन रहा है, काफ़ी स्ट्रेंथ के साथ रहा है कि वो जो चाह रहा है, जो उसके इंटरेस्ट में है, वो कर रहा है। भले ही वो Russia से कोई चीज़ इंपोर्ट करना क्यों ना हो, जो सैंक्शंस है उसके बाईपास में कोई चीज़ जो है वो निकालना क्यों ना हो, रुबेल जो है उसमें ट्रांजैक्शन की बात सोचना क्यों ना हो, लेकिन यहाँ पर इंडिया ने अपना जो एक इंडिविजुअल, एक जो सोवन स्टैंड रखा है फॉरेन पॉलिसी में, ये काबिल तारीफ है। तो इस पर आपकी क्या राय है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और दी एम अकेडमी डॉट इन ये वेबसाइट अगर आपने विजिट नहीं की है तो ज़रूर कीजिए। यहाँ पर आपको फाउंडेशन कोर्सेज जो है वो देखने को मिलेंगे। कई सारे फाउंडेशन कोर्सेज अवेलेबल है, प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों ओरिएंटेड है, जहाँ पर आप बहुत ही खूबसूरत तरीके से अपनी पढ़ाई कर सकते हो। हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। कूपन कोड इस्तेमाल कीजिए आई ए एस बनो, कूपन कोड है आई ए एस बनो, और इससे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। तो जल्द से जल्द विजिट कीजिए दी एम अकेडमी डॉट इन और अपने प्रिपरेशन को जोर लगाइए और अपने ड्रीम्स पूरे कीजिए। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।